जूसी, सॉफ्ट, मंचुरियन वो भी बिना कॉन फ्लार, बिना मैदा यूज किये हुए और बिना डिफ टाइंग हेलो फ्रेंड्स मैं विदीशा, वेलकम टू किचन स्माइल्स आज किचन स्माइल्स में हम बनाएंगे एक बहुत ही फेवरेट चिकन रेसिपी चिकन मंचुरियन पर इससे हम एक ट्विस्ट के साथ बनाएंगे अगर आप किचन स्माइल्स अब तक सब्सक्राइब ने किये हैं तो प्लीज सब्सक्राइब भीज़े और बेल बटन को प्रेस कीज़े नोटिफेशन के लिए तो चलिए दोस्तों देखते हैं कैसे बनाते हैं चिकन मैचुरियन हमारे तरीके से इससे बनाने के लिए एक बॉल में हम देट सुक्राम चिकन मिंस लेंगे उसमें आधी चमच हम ग्रेटेट अधरक या फिर आप अधरकी पेस्ट पिट ले सकते हो आधी चमच लेसन का पेस्ट या फिर ग्रेटेट लेसन वो डालेंगे फिर एक चौथाई कप एक तम बारी कटी हुई प्याज डालेंगे फिर इसमें हम एक टेबल स्पून डार्क सोय सॉस डालेंगे और फिर स्वाद अनुसार नमक डालेंगे फिर इसमें हाफ टेबल कोटी हुई काली मेच टालेंगे और फिर 2-3 चमच एक तंबारी कटी हुई धनीया पत्ति डालेंगे और फिर इन सब चीजों को हम अच्छे से मिला के इसे 30 मिनिट के लिए ढखके रखतेंगे मैरिनेट होने के लिए मेरिनेशन के बाद इसमें हम 2-3 चमच हम ओट्स पाउड तो इसी तरह से छोटे-छोटे portions लेंगे उसके बाद और ऐसे हम मंचुरीन बॉल्स बनाएंगे याद रखेगा जैसे बॉल्स फटेना इकदम फ़र्म होने चाहिए अब एक कटोरी में हम दो चमच ओर्स पाउडर एक चमच दूथ और जरूरत के हिसाब से थोड़ा- चाहिए रखेंगे उसमें हम चाहर सी पांच ठीबल स्पून तेल डालेंगे याद रखेंगे दूस्तों हमको डीप नहीं करनी है शैलो फ्राइ करनी है तो थोड़ा डालके उस पेस्ट जो घोल बनाये था उसमें मंचुरीन बॉल्स को हम कोट करके हम शैलो फ्राइ करेंग तो अच्छे से हो गया है अभी डीशाओ करते हैं सेम प्रॉसेस फॉलो करके सारे मंचुरीन बॉल्स उसी तरह से हम शैलो फ्राइ कर लेंगे अब एक कड़ाई में हाफ टीजपून हम तेल लेंगे उसमें एकदम क्यूब्स में कटी हुई एक कप प्याच और एक कप बेल यह अव को हम इकतम सौते करेंगे 3-4 मिनिट के लिए हलका सौते करें उससे हम एक प्लीट में निकाल लेंगे अब उसी कड़ाइ में हम 1 टीजपून फिर से तेल डालेंगे फिर तेल गरम होने पे एक टेबल स्पून एक्टम बारी कटी हुई लसन डालेंगे हाफ टेबल स्पून एक्टम बारी कटी हुई अधरक डालेंगे और एक हरी मिर्च बारी कटी हुई उससे डालेंगे आपको मिर्ची जादा पसंद है तो आप जादा डाल सकते हो और इससे भी हम सिर्फ दो मिनिट के लिए सोटे करेंगे फिर इसमें एक चौथाई कप एक तम बारी कटी हुई बेल पेपर्स डालेंगे हाफ कप बारी कटी हुई प्याश डालेंगे हाफ कप बारी कटी हुई पत्ता गोबी डालेंगे एक चौथाई कप बारीक कटी हुई ग्रीन बेंस डालेंगे और इनी भी तीन से चार मिनिट सिर्फ सौटे करेंगे थोड़ा सा हम नमक भी डालेंगे याद रखिए दोस्तो हम हर स्टेप में नमक यूज़ गे हैं तो इसी तरह से आप देखके नमक डालेंगे कहीं जादा न छाथ ग्रीन यूज़ नमक डालेंगे और हााफ चमच कुटी हूई काली मिर्च डालेंगे और फिर एक चस्थाई कप हम इसमें पानी डालेंगे और इससे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे फिर ग्यास फिलिम को ठोड़ा हाय करके हम सारे छीजों को जो ग्रीवी है उसे एक उबाल लाएंगे उबाल आने पर इसमें हम जो सौटे कियो हुए बेल पेपर और प्याज थे वो डालेंगे और मंचुरीन बॉल्स जो शैलो फ्राइड थे उन ही डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे मिक्स करते वक्त दोस्तों फ्लेम को थोड़ा हाई रखी गा जोई कीजिए गर्मा गर्म चिकन मजूरियन बिना कॉर्ण फ्लार और बिना मैदा यूज की और नो दीफ्राइड वीडियो अच्छा रगा तो लाइक और श्यार कीजिए और ऐसे क्विक इजी रेसिपीज के लिए टीचन स्माइल को सब्स्राइब जलूर कीजिएगा मिल